Hello everyone, welcome back to my channel. तो जैसा कि आप सबने टाइटल से देख ही लिया होगा कि आज की वीडियो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे होने वाली है। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने फेस को कैसे सेव कर सकते हैं step by step, आप अपने फेशियल हेयर को कैसे रिमूव कर सकते हैं यूजिंग facial razor, ये मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। step by step मैं बताऊंगी ताकि जो भी बिगनर है उन्हें इस वीडियो से हेल्प मिले। इसके अलावा आज मैं अपने पूरे फेस पे फर्स्ट टाइम रेजर का यूज करने वाली हूँ, तो मेरा जो पहला Experience है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। वैसे अगर देखा जाए तो इससे पहले भी मैंने एक बार रेजर का यूज किया है अपने फोरहेड एंड अपर लिप के हेयर पे, बट पूरे फेस पे मैंने आज तक नहीं किया, तो वो आज मैं फर्स्ट टाइम करने वाली हूँ और अपना Experience भी आपके साथ शेयर करूंगी। एंड चूंकि मैंने एक बार थोड़ा बहुत यूज किया तो मेरे अंदर थोड़ा सा कॉन्फिडेंट आ गया कि हाँ मैं कर सकती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखाती हूँ कि मैं कौन सा रेजर आज की वीडियो में यूज करने वाली हूँ। ये रेजर मैंने अमेजॉन से मंगाया था। ये ऐसे तीन के सेट में आता है। I think four या फाइव मंथ हो गए हैं इसे मंगाए हुए, तो मुझे एग्जैक्टली प्राइस याद नहीं है। अगर मुझे इसका लिंक मिलेगा तो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने की कोशिश करूंगी, साथ ही इसकी प्राइस भी यहीं स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगी। इसके रिव्यू अमेजॉन पे बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे, तो इसीलिए मैंने इसे मंगाया। ये आपको इजीली लोकल मार्केट में भी मिल जाएंगे या अगर आप ऑनलाइन भी सर्च करोगे तो आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो मैं आपको एक निकाल के दिखाती हूँ कि ये एक्चुअली में है कैसा। कुछ इस तरह से ये दिखता है, आप देख सकते हैं। इसका जो होल्डिंग वाला पार्ट है वो काफ़ी स्टडी है, तो अच्छी खासी ग्रिप प्रोवाइड करता है। ऊपर आपको कुछ इस तरह की ये कैप मिल जाएगी। तो ये मुझे सबसे अच्छी बात लगी कि जब आपको इसे यूज नहीं करना तो आप इसे क्लोज करके रख दीजिए। आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से है। तो ओवरऑल इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पिंक एंड वाइट कलर के कॉम्बिनेशन में है एंड ये रीयूजेबल है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि आपको अपने फेस को सेव कैसे करना है step by step. तो सबसे पहले आप मेरा फेस देख लीजिए। मेरे फेस पे इस वक्त कुछ भी नहीं अप्लाई है, मैंने जस्ट अपने फेस को वॉश किया हुआ है और कुछ भी नहीं अप्लाई किया। मॉइस्चराइजर भी मेरे फेस पे नहीं है, तो आप मेरा फेस देख लीजिए। वैसे मेरे फेशियल हेयर की ग्रोथ उतनी ज़्यादा है नहीं, तो पता नहीं आपको कैमरे में क्लियर विजिबल हो रहा है कि नहीं, पर हाँ इतनी है कि मतलब वो अगर आप विदाउट कैमरा देखोगे तो अच्छा खासा ये विजुअल हो जाएगा। पहले तो मैं पार्लर जाती थी अपने फोरहेड एंड अपर लिप के हेयर को रिमूव करने के लिए, पर अभी ऐसी सिचुएशन है कि मैं पार्लर जा नहीं सकती, तो इसलिए मैंने इस Face razor को परचेज किया था। और जब पहली बार मैंने इसे अपने फोरहेड पे यूज किया था ना, तो सीरियसली मुझे बहुत ही डर लग रहा था कि कहीं कोई कट वट ना लग जाए, इसलिए मैंने बहुत सारी यूट्यूब पे वीडियो देखी थी और उन सारी वीडियो से मुझे काफ़ी हेल्प भी मिली। और साथ ही साथ कुछ लोगों के मन में ये भी डाउट होता है कि रेजर का यूज करने से आपके फेशियल हेयर की ग्रोथ बहुत ही जल्दी होने लगती है, साथ ही जो हेयर होते हैं वो काफ़ी हार्ड हो जाते हैं। तो मैंने तो अभी बस एक ही बार यूज किया, तो इस बारे में मैं क्लियर आपको नहीं बता सकती। बट हाँ, अगर आप घर बैठे विदाउट पेन अपने फेशियल हेयर को रिमूव करना चाहते हैं ना, तो मुझे ये एक अच्छा ऑप्शन लगता है। तो चलिए सबसे पहले आपको अपनी स्किन पे कोई भी क्रीम या मॉइस्चराइजर या कोई भी जेल अप्लाई करना होता है, क्योंकि ड्राई स्किन पे अगर आप रेजर यूज करेंगे तो हो सकता है कहीं थोड़ा कट उट लग जाए, तो इसलिए सबसे पहले अपनी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज कर लीजिए। अच्छी क्वांटिटी में आपको क्रीम अप्लाई करना है ताकि जब आप रेजर का यूज करें ना तो वो ईजिली आपकी स्किन पे ग्लाइड हो। साथ ही क्रीम या जेल अप्लाई करने से आपके जो फेशियल हेयर होते हैं ना वो अच्छे से विजुअल हो जाते हैं। मैंने तो यहाँ जेल अप्लाई किया, पर आप क्रीम भी अप्लाई कर सकते हैं।
तो सबसे पहले तो मैं अपने हेयर को टाई अप कर ले रही हूँ, नहीं तो ये हेयर मेरे काम में रुकावट डालेंगे। अच्छा, अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिलेगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा और ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि दूसरों को भी इस वीडियो से हेल्प मिले। तो चलिए अब Face razor का यूज करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपने जॉ लाइन के हेयर को रिमूव करूंगी। तो आपको अपनी स्किन को कुछ इस तरह से हल्का सा स्ट्रेच करना आप देख सकते हैं। उसके बाद बहुत ही लाइट हैंड से आपको रेजर को कुछ इस तरह से ग्लाइड करना है। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से इसने हेयर रिमूव किया है। पता नहीं आपको कैमरे में विजुअल हो रहा है कि नहीं, पर हाँ इसने बहुत ही अच्छे से हेयर रिमूव किया है। और आपको बहुत ही लाइट हैंड से हेयर को रिमूव करना है, नहीं तो कहीं भी आपकी स्किन पे कट लग सकता है। तो आप देख सकते हैं आपको अपनी स्किन को इस तरह से स्ट्रेच करना और बहुत ही लाइट हैंड से धीरे धीरे आपको नीचे की तरफ इसे ग्लाइड करना है, कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। एंड हाँ, मेरी स्किन पे आपको ये जो मार्क्स दिख रहे हैं, मतलब ये पिंपल्स नहीं है, पिंपल्स के मार्क्स हैं। तो अगर आपकी स्किन पे पिंपल्स हैं या एक्ने है या कोई भी दाने हैं, तब आप इस रेजर का मत यूज कीजिए, नहीं तो वो कट उठ जाएंगे तो आपको और भी प्रॉब्लम हो जाएगी। मेरे स्किन पे मार्क्स हैं इसलिए मैं यूज कर रही हूँ। अब मैं आपको दूसरी साइड यूज करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं थोड़ा सा मैंने अपनी स्किन को स्ट्रेच किया और धीरे धीरे इसे नीचे की तरफ मूव कर रही हूँ रेजर को। आप देख सकते हैं थोड़ा सा एंगल पे आपको रेजर को रखना है, एकदम स्ट्रेट नहीं रखना है, एकदम धीरे धीरे आप करिएगा, बहुत ही लाइट हैंड से। आपको क्लियरली मेरी स्किन पे दिख रहा होगा कि जो उस एरिया के फेशियल हेयर थे वो अच्छे से रिमूव हो रहे हैं, आप देख सकते हैं। एंड चूंकि मैं फर्स्ट टाइम यहाँ पे रेजर का यूज कर रही थी तो मुझे ऐसा पर्सनली फील हुआ कि बहुत ही स्मूथली ये रिमूव हो जा रहे हैं, कोई भी डिफिकल्टी नहीं हो रही है। जो बिगनर हैं वो भी इजीली रिमूव कर सकते हैं, बस आपको लाइट हैंड से रिमूव करना, आप देख सकते हैं। तो मैंने दोनों जॉ लाइन से अपने हेयर को अच्छे से रिमूव कर लिया। अब मैं अपने अपर लिप्स के हेयर को रिमूव करूंगी। तो कुछ इस तरह से आपको अपने लिप के जो ऊपर वाले एरिया है उसे अपने टंग से स्ट्रेच करना है एंड then बहुत ही लाइट हैंड से कुछ इस तरह से आपको रेजर को यूज करना है। ऊपर से नीचे की साइड में आपको धीरे धीरे ग्लाइड करना और आपके जितने भी अपर लिप्स के हेयर होंगे वो बहुत ही इजीली रिमूव हो जाएंगे। आपको Face razor का यूज अपने हेयर ग्रोथ की डायरेक्शन में ही करना होता है, हेयर ग्रोथ के अपोजिट डायरेक्शन में नहीं करना होता। तो इसलिए मैं इसे ऊपर से नीचे की ओर ऐसे ग्लाइड कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। मैं पहले अपर लिप्स की थ्रेडिंग करवाती थी, एक से डेढ़ महीने में एक बार करवाती थी और मुझे अपर लिप्स की थ्रेडिंग करवाने में बहुत ही पेन होता था, पर मुझे लगता है ये रेजर थ्रेडिंग से अच्छा ऑप्शन है। एक तो घर बैठे आसानी से हो जा रहा है और दूसरा सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि विदाउट पेन हो रहा है। नाउ अब मैं अपने फोरहेड एंड आईब्रो के हेयर को थोड़ा सा सेट करूंगी। तो सबसे पहले मैं जो दोनों आईब्रोज के बीच का पार्ट है वहां पे मेरी सबसे ज्यादा फेशियल हेयर की ग्रोथ होती है, तो उसे रिमूव कर रही हूँ। आप देख सकते हैं मैं वीडियो में कैसे कर रही हूँ, मैं बहुत ही लाइट हैंड से और बहुत ही धीरे धीरे कर रही हूँ। साथ ही मैं एक वेट वाइप भी लेके बैठी थी ताकि मैं अपने Face razor को तुरंत क्लीन कर दूँ, उसके बाद दोबारा यूज करूँ। अब मैं अपने फोरहेड के हेयर को रिमूव कर रही हूँ। अब मैं अपनी स्किन को इस, इस तरह से स्ट्रेच करके थोड़ा सा अपने आईब्रोज को शेप देने की कोशिश कर रही हूँ। बहुत ही ज्यादा मैं अपने आईब्रोज के साथ छेड़खानी नहीं करूंगी क्योंकि मैं भी इसे फर्स्ट टाइम कर रही थी तो मुझे उतना ज्यादा Experience नहीं है। तो आप देख सकते हैं बस थोड़ा सा मैं उसे एक एग्जैक्ट शेप देने की कोशिश कर रही हूँ, कुछ इस तरह से स्किन को कुछ इस तरह से स्ट्रेच करके और धीरे धीरे इस रेजर को मूव कर रही हूँ। तीन चार बार अगर आप इस रेजर को यूज कर लेंगे तो बहुत ही हैंडी हो जाएंगे, फिर आप इसे ईजिली यूज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जो थोड़ा बहुत थोड़ा बचा हुआ फेशियल हेयर है फोरहेड पे, उसे मैं रिमूव कर रही हूँ। जो भी पहली बार रेजर का यूज कर रहे हैं वो एक बात का जरूर ध्यान रखेंगे कि आपको बहुत ही धीरे धीरे और बहुत ही मतलब लाइट हैंड से करना है। एक दो बार आप कर लेंगे उसके बाद तो आपके अंदर खुद ही कॉन्फिडेंट आ जाएगा, तो उसके बाद आप आराम से कर सकते हैं। अभी मैंने वीडियो की स्पीड को थोड़ा सा फास्ट कर दिया तो इसलिए आपको थोड़ा सा जल्दी लग रहा है। अब मैं जो थोड़े मोड़े बचे हेयर मुझे लग रहे हैं जहाँ पे हैं, जहाँ मुझे लगता है कि मैं रिमूव कर सकती हूँ, उसे रिमूव कर रही हूँ। मैं साथ में मिरर भी लेके बैठी हूँ ताकि मैं क्लियरली देख पाऊँ। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से मैंने अपने पूरे फेस के हेयर को रिमूव कर लिया। नाउ एब्रो के नीचे भी आप देख सकते हैं थोड़ी सी मेरे फेशियल हेयर की ग्रोथ है, तो उसे भी मैं इस रेजर का यूज करके धीरे धीरे रिमूव कर रही हूँ कुछ इस तरह से। यहाँ पे आपको बहुत ही सावधानी बरतनी है क्योंकि ये स्किन बहुत ही सेंसिटिव होती है और थोड़ा बहुत भी कट लग गया तो आपको बहुत ही परेशानी होगी। तो बहुत ही लाइट हैंड से और बहुत ही धीरे धीरे करना है। तो मैंने अपनी स्किन से पूरे फेशियल हेयर को रिमूव कर लिया। I think कैमरे पर उतना क्लियर विजुअल नहीं आ पा रहा होगा, ना ही आपको उतना ज़्यादा डिफरेंस पता चल पा रहा होगा, पर हाँ अब मेरे स्किन पे कोई भी फेशियल हेयर नहीं है। अब मैंने वेट वाइप का यूज करके अपनी स्किन को क्लीन कर लिया है। I think आप देख पा रहे होगे जो फोरहेड के दोनों आईब्रोज के बीच में फेशियल हेयर थे वो अब नहीं है, अपर लिप्स वाले पार्ट पे फेशियल हेयर नहीं है और जॉ लाइन पे भी मेरे फेशियल हेयर रिमूव हो गया। मैं आपको थोड़ा सा पास से दिखाती हूँ तब I think आपको क्लियर दिखे। अच्छा, फर्स्ट टाइम रेजर यूज करने से मुझे एक चीज और लगी कि आपकी स्किन बहुत ही स्मूथ लग रही थी। I think जो आपकी डेड स्किन लेयर होती है वो भी रिमूव हो गई थी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि रेजर का यूज करने से स्किन बहुत ही ड्राई फील हो रही है या पैची फील हो रही है, ऐसा कुछ नहीं फील हो रहा था। बहुत ही स्मूथली सारे हेयर रिमूव हो गए, पेन तो बिल्कुल होता ही नहीं है और स्किन भी एकदम हाइड्रेट लग रही थी, कोई भी ऐसी ड्राइनेस नहीं फील हो रही थी मेरी स्किन पे, स्किन बहुत ही स्मूथ लग रही थी। तो मैंने तो फर्स्ट टाइम अपने पूरे फेस पे Face razor का यूज किया और मेरा एक्सपीरियंस तो बहुत ही अच्छा रहा। और अभी जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो इस वीडियो को शूट किए हुए मुझे एक या दो दिन हो गए और इसे यूज करने के एक दो दिन बाद भी मेरी स्किन पे ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। कुछ लोग को होता है ना कि रेजर का यूज करने से दाने निकल आते हैं या कोई और प्रॉब्लम हो जाती है, तो मेरी स्किन पे ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो मुझे तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन लगा। अगर आप पेनलेस घर बैठे अपने फेशियल हेयर को रिमूव करना चाहते हैं तो आप रेजर का यूज कर सकते हैं। मुझे बहुत ही अच्छा ऑप्शन लगा और मैं आगे भी इसे कंटिन्यू करने वाली हूँ। तो होपफुली आपको इस वीडियो से हेल्प मिलेगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती है, पसंद आती है, तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो चलिए मैं फिर मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।